हाई प्रेंट्स आज मैं आपको दिखा रही हूं अपना ये रोस प्लांट इस पर आप देख रहे हो कि चार इसकी ब्रांच निकली हुई है तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको सकर्स की पहचान नहीं होती है जो ग्राफ्टेड रोस होता है उस पर इस तरह की निकली हुई थी ये नॉर्मल ही होता है जो ग्राफ्टेड रोस होते हैं तो देसी रोस में आपको इस तरह का कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा तो क्योंकि इसमें जो होता है रोस के उपर इंगली ग्राफ्ट किया होता है और उसके नीचे से अगर कोई भी प्रांच नि नहीं आपाते हैं तो ये में प्राबलम होती है गुलाब ना आने की तो बहुत सारे लोगों के पास घर में ऐसे प्लांट होते हैं जिन में की फूल नहीं आते हैं लेकिन उनको समझ में नहीं आता है कि क्यों प्लांट पर फूल आते आते बंद हो गए हैं तो आप हमेशा जो फूल आते हैं उनको आना बंद कर देता है तो इस प्लांच पर भी कुछ ऐसा ही हुआ है तो देखते हैं कि इस पर अभी रोज आते है या नहीं यह काफी पुराना प्लांट है और इस तरह से मैंने चार ब्रंचे से सकी निकाली है तो हमेशा आप देखना कि इसकी जो leaves होती है seven होती है इसकी यही पैचान होती है जो grafted किया होता है वहाँ से इसके बिल्कुर नीचे से branches निकलती है इस तरह से मैंने इन चारों को cut कर लिया है और इसके उपर देखिए आप कितनी इसकी height होगी लेकिन फिर भी इस पर कोई भी जो hool है नहीं निकला है ना ही कोई flower brand है इसी तरह से और भी कुछ एक दो plant है मैं उनको भी दिखाती हूँ एक दूसरा plant है इस पर भी देखिए चोट चोटे सकर्स निकले हैं नीचे से यह बिल्कुल roots के नीचे से निकलते हैं इसके यह main problem होती है अगर आप इसको cut करते हैं तो जैसे ही आप cut करते हैं इसमें से 2-2-3-3 सकर और develop होने लगते हैं तो मेरे साथ भी यह problem होती है यह आप देख रहे हो यहाँ से graft किया हुआ है पॉलोथीन आपको हलका सा नजर आ रहा होगा इसके नीचे से जो भी प्रांच निकलती है उसको हमेशा ध्यान में रखे और उसको तुरंथी cutting कर दें तो देखे सकते हो आप इसकी हेल्थ कितनी अच्छी है और एक यह और रोस का प्लांट है इस पर फ्लारिंग स्टार्ट होने वाली है बड्स बनी हुई है लेकिन इस पर भी नीचे एक चोटा सा सकर निकला हुआ है तो इसको भी मैं अभी हटा देती हूँ आप लोगों को मेरी आज की यह वीडियो हेलपफुल लगेगी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलें फिर मिलेंगी नहीं वीडियो के साथ